पूरा मामला यूपी के बांदा जनपत्का है बताया जाता है कि मंडल करागार से फरार हुआ बच्छराव, यादव, शातिर बतमास है हिश्ट्री शीटर होने के साथ उसके खिलाफ कमासिन ठाने में हत्या के प्रयास समेट साथ मुकद में दर्ज हैं दो बार ये तमंचों के साथ पकड़ा गया है बीटी 14 जिलाई को कमासिन पुलिस ने इसे तमंचे के साथ गिरफतार कर जेल दे जा था बच्छराज के वाली में धारा 203 और 224 के तहट नामजद रिपोर्ट दर्ज की गई है कोतवाल दिनेश सिंग ने बताया कि फरार अपरादी के तलाश में पुलिस की कई टी में संभाविट ठिकानों में दविश्ट दे रही है जल्द ही उसे इगरफतार कर लिया जानकरी मिल रही कुछ क बंदी जो है निकाले गये थे जेल हेडवाडर स्री सतेन सिंग की अविरच्छा में और उनके साथ तीन होमगार्ड तो उनमें से एक बंदी बच्छराज सना फरंजीत यादो वो जो है बाहर कमान से भाग गया प्लाइन कर गया तो इसमें देखे बाहर कमान जब निकलती है तो जो परभारी होता है उसी का में दाइत होता है बाकि और जो सुरच्छा ड्यूटी में बंदी रच्छा क्या होमगार्ड लगे होते हैं उनका भी दाइत होता है तो प्रथम द्रिश्टिया अपनी ड्यूटी में लापरवाही और सिकिलता बरकने के स्री सतेन सिंग जेल हिडवार्डर को निलमित कर दिया गया है बाकी टीनों होमगार्ड के खिलाफ दंडात्मक कारवाही करने के लिए जिला होंगार्ड जिला कमांडेन होंगार्ड को जो उसमें गेट लगा हुआ है अभी हमने अस्थल का निविच्छम किया तो पाया कि गेट के दोनों तरफ, मतलब जो दीवाल है और गेट के बीच में इतना इस्पेस है कि कोई शरीर से पतला आदमी निकल सकता अईसी संभावना देख की जा रही है कि वही से वो निकल गया ये लोग जो है ठीक से सतरक्ता नहीं भरत पाए देख नहीं पाए और वो जो है इनको चक्मा देखर के निकल गया